नमस्कार, आप Live Bihar देख रहे हैं, मैं हूं राजमोहन तिवारी। बिहार में राजनीतिक परिस्थितियां बिल्कुल बदल गई हैं और इस बदली हुई राजनीतिक परिस्थितियों में बीजेपी बैकफुट पर है। बीजेपी अब अपने सहयोगियों की तलाश कर रही है और बिहार की राजनीति की बात करें तो अभी केवल और केवल दो ही ऐसे धड़े हैं जिसे बीजेपी अपने पाले में कर सकती है, एक वीआईपी और दूसरा लोजपा रामविलास। मुकेश सहनी फिलहाल अपने संगठन में बिजी हैं और वो बीजेपी पर हमला ज्यादा करते नजर आते हैं और नीतीश कुमार के गुणगान करते। ऐसे में अब बीजेपी सबसे ज्यादा डोरे लोजपा रामविलास पर यानी कि chirag paswan पर डाल रही है और डाले भी क्यों ना, क्योंकि बहुत जल्द बिहार में लोकसभा चुनाव का सेमीफाइनल जो होना है, सेमीफाइनल यानी बिहार में तीन सीटों का उपचुनाव, गोपालगंज, कुढ़नी और mokama की सीट पर। लेकिन बीजेपी करेगी तो करेगी क्या? इन तीन सीटों में दो सीटें तो राजद की हैं, एक सीट गोपालगंज की पिछले कई चुनावों से बीजेपी के पास थी, लेकिन बीजेपी को इस सीट पर जिताने वाले सुभाष सिंह का निधन हो गया है। कहा यही जा रहा है कि उनकी पत्नी इस बार बीजेपी के टिकट पर उम्मीदवार होंगी। लेकिन देखिए, बिहार में अब तक की जो राजनीति हुई उसमें अधिकतर समय बीजेपी जनता दल यूनाइटेड के साथ नजर आई, यानी कि उसे सहयोगी दल का हमेशा फायदा रहा, एक मजबूत सहयोगी दल का। लेकिन इस बार क्या करेगी, क्योंकि जेडीयू तो एक बार फिर से आरजेडी के साथ महागठबंधन में शामिल हो गई है। ऐसे में बीजेपी इन तीन सीटों में अपनी सीट गोपालगंज भी अगर नहीं बचा पाई तो उसके लिए आगे की समस्याएं खड़ी हो जाएंगी। जनता के नजर में भी उसकी पार्टी की छवि बिगड़ेगी कि महागठबंधन बनने के साथ ही बीजेपी कमजोर हो गई है। लेकिन वो अपने मजबूती के लिए एक बार फिर से उन पुराने साथियों को अपने पाले में लाने की कोशिश कर रही है जिसे कभी उसने झटक दिया, चाहे चिराग की बात करें या मुकेश सहनी की। मुकेश सहनी के साथ बीजेपी ने क्या किया यह हर कोई जानता है। उनके पार्टी के विधायकों को अपने में मिलाया और यहां तक कहा कि अब मुकेश सहनी का अस्तित्व ही खत्म हो गया है। लेकिन अब उसी अस्तित्व के बदौलत और उसी पहचान को अपने पास लाने की कोशिश में वो जुट गई है, क्योंकि जानती है कि मुकेश सहनी अगर अकेले लड़े तो वोट वो केवल बीजेपी का ही काटेंगे। अब बात है लोजपा रामविलास की। लोजपा रामविलास के राष्ट्रीय अध्यक्ष chirag paswan तो पहले ही कहीं ना कहीं अप्रत्यक्ष तौर पर या कहिए संकेतों में ये कह चुके हैं कि वो BJP के साथ जा सकते हैं, लेकिन शर्तों की चर्चा खूब है। चार शर्त, जिसमें दो सबसे महत्वपूर्ण शर्त दिखाई देती है। पहला कि आप पहले उनके चाचा पशुपति पारस को एनडीए से बाहर कीजिए और दूसरा लोजपा रामविलास के राष्ट्रीय अध्यक्ष यानी चिराग पासवान को केंद्र में मंत्री बनाइए। लोजपा रामविलास के राष्ट्रीय अध्यक्ष चिराग पासवान नीतीश कुमार के सामने विरोध के तौर पर सबसे ज्यादा उभरा हुआ चेहरा है, क्योंकि जब से बिहार में 2020 के चुनाव शुरू हुए उसके पहले से चिराग पासवान के निशाने पर नीतीश कुमार रहे हैं और आज भी नीतीश कुमार के विरोध में चिराग पासवान खुलकर बोलते हैं और अब तो बिहार में जंगल रिटर्न्स की भी वही बात करते हैं। ऐसे में चिराग पासवान BJP के लिए सबसे बेहतर सहयोगी साबित हो सकते हैं और जिस प्रकार के सेमीफाइनल अभी तीन सीटों पर होने वाले हैं उन पर अपना दमखम BJP को दिखाने के लिए चिराग पासवान को अपने पाले में करना होगा। और जिस प्रकार से भी हाल में चिराग पासवान अलग-अलग जगहों पर घूमे हैं और जिस प्रकार से उनकी मुलाकात BJP नेताओं से हुई है, कहा यह जा रहा है कि उपचुनाव से पहले चिराग पासवान की एंट्री एनडीए में हो सकती है, यानी BJP के साथ उनका गठबंधन बहुत जल्द हो सकता है। लोजपा रामविलास BJP के साथ जाएगी और वो भी चुनाव से पहले। देखिए, खबर ये भी है कि चाचा भतीजे में मिलाप करने की भी कोशिश BJP कर रही है ताकि कुछ भी छिटक कर इधर उधर ना हो, लेकिन चिराग पासवान इस पर मानने को तैयार नहीं है। उनका कहना है कि चाचा से अब वो कोई समझौता नहीं कर सकते हैं, जो उन्होंने किया वो बहुत कर दिया, अब कोई बातचीत नहीं। लेकिन BJP जुगत में है, क्योंकि बात mokama की करे तो सूरजभान सिंह भी एक बड़ा चेहरा साबित होते हैं उस क्षेत्र के, और सूरजभान सिंह अगर BJP के साथ आते हैं तो कहीं ना कहीं mokama में आरजेडी को या कहिए अनंत सिंह को टक्कर दी जा सकती है। क्या ये ऐसा हो पाएगा या नहीं, ये भी अपने आप में सवाल है। लेकिन याद रखिए, अनंत सिंह के भाई दिलीप सिंह को सूरजभान सिंह निर्दलीय तौर पर mokama में चुनाव हरा चुके हैं। ऐसे में अगर वो मैदान में उतरते हैं BJP के साथ तो कहीं ना कहीं BJP mokama में अपना दमखम दिखा सकती है, लड़ाई में आ सकती है। इसलिए चाहती है BJP कि अब लोजपा को अपने साथ रखा जाए और चाचा भतीजे में मिलाप कराया जाए। लेकिन क्या ये हो पाएगा, अपने आप में सवाल है। चिराग पासवान मानने को तैयार नहीं है, लेकिन राजनीति है, कभी भी कुछ भी हो सकता है। स्वार्थों की बदौलत ही तो ये आगे बढ़ती है और हर व्यक्ति या हर नेता राजनीति में अपना स्वार्थ ही देखता है। अब देखना होगा कि chirag paswan इस पर क्या कुछ फैसला लेते हैं और क्या जो खबर निकलकर सामने आ रही है कि उपचुनाव से पहले वो एनडीए में शामिल हो जाएंगे, इसमें कितनी सच्चाई निकलती है। बने रहिए Live Bihar के साथ, तमाम अपडेट हम आप तक पहुंचा रहे हैं। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।
Live Bihar YouTube पर सब्सक्राइब और Facebook पर लाइक जरूर करें।